हलो दोस्तों आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे स्वागत है आज का जो सीटेट का पेपर वन हुआ है उसमें हम चाइल्ड डेवलप्मेंट एंड पैडलोजी के आंसर देखेंगे हैं स्टार्ट करते हैं अपने इस वीडियो को पहला कुशन है चात्र केंद्रित सिक्षा शास्त्र की क्या विशेष्टा है तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा हमारा उप्शन नमबर फोर्त बच्चों के अनुभवों को प्रमुकता देना अगला कुशन है अगला कुशन है समवेग एवम संग्यान एक दूसरे से डैश है तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा उप्शन नमबर पहला अगला कुशन है सरचनावादी धाचे में अधिगम प्रात्मिक रूप से चार option है, तो इसका correct answer है, problem पर केंदरित है, अगला question जो है, next question है, fifth, rapidly asking children to engage in learning activity, either to avoid punishment or to gain a reward, तो इसका correct answer है, वो हो जाएगा option number, fourth, next question है, which of the following statement about learning is correct from a constructivism perspective, तो इसका correct answer है, वो है option number, second, learning is the process of construction of knowledge by active engagement, next question है, next question है, presenting student with clear example and non-example, correct answer is, option number second, next question है, next question है, एक प्रात्मिक विद्ध्याले की अध्यापिका बच्चों को एक प्रभावशाली समस्य समाधान करता बनने के लिए किस प्रकार से प्रोथसाहित कर सकती है, तो इसका correct answer है, इसका correct answer हो जाएगा, option number second, next question है, नेमलिखित में से कौन सी प्रथाएं सार्थक अधिकम को बढ़ावा देती हैं, तो नौवे का जो answer है, वो हो जाएगा, option number fourth, पहला और तीसरा, अगला है, सिक्षक बच्चों की जटिल अवधार्णों की समझ को किस प्रकार सहज कर सकते हैं, तो इसका सही answer है, option number दूसरा, next question है, ग्यारवा, the primary cause of individual variation is, तो इसका correct answer हो जाएगा, option number, दूसरा, next, which of the following are example of secondary socialization agency, तो इसका सही answer हो जाएगा, option number, दूसरा, media and neighborhood, थर्टींत question है, in which of the following period does physical growth and development occurs at a rapid pace, तो इसका सही answer हो जाएगा, option number, तीसरा, infancy and early childhood, next, which of the following is not a principle of development, तो इसका सही answer हो जाएगा, option number, दूसरा, development is universal and cultural content of do not influence it, next है, कक्षा में परीचर्चा के दौरान एक शिक्षक पड़ाया, लड़कियों की तुलना में लड़कों पर अधिक ध्यान देता है, ये किसका उधारन है, तो इसका सही answer हो जाएगा, option number, तीसरा, बच्चों में जेंडर, जूड़ी वाजिता, एक जेंडर भूमी का अनुरूपता को कम करने के लिए, निमलिखित में से कौन सी पद्धिती प्रभावशाली है, तो इसका सही answer हो जाएगा, option number, तीसरा हमारा, अगला है, निमलिखित में से किस मनो वैज्ञानिक ने बच्चों को ज्यान के सक्रिये जिग्यासु के रूप में देखते हुए, उनके चिंतन पर सामाजिक एवं सांस्कृतिक विशे वस्तु के प्रभाव को महत्व दिया, तो इसका जो सही answer हो जाएगा, अप्शन नमबर चौत्था, नेक्स्ट है, भाशा की अरजन अन विकास के लिए सरवधिक संवेदन शील्ड अवधी कौन सी है, तो इसका सही answer हो जाएगा, अप्शन नमबर चौत्था, अरली चाइल्डूड, उननिस्वा है, निमलिखित में से कौन सी लौरेंस कॉलवर्क के द्वारा प्रस्तावित नहतिक विकास की एक अवस्था है, तो इसका सही है, अप्शन नमबर चौत्था, हमारा सामाजिक अनुबंदर अभी विन्यास, अगला कौशन है, निमलिखित विवारों में से कौन सी जीन प्याजे के द्वारा प्रस्तावित मूर्थ संक्रियात्मक अवस्था को विशेशित करता है, तो बीस विका जो आंसर हो जाएगा, अप्शन नमबर तीसरा, अगला कौशन है, बच्चों के संग्यात्मक विकास के संदारू में निमलिखित में से कौन सी प्याजी की सरचना है, तो इसका सही आंसर जो है, वो हो जाएगा हमारा अप्शन नमबर तीसरा, स्कीमा, अगला कौशन है, बाइसवा, जिग सो पहली को करते समय, पांच वर्स की नजमा स्वेंप से कहती है, नीला तुकड़ा कहां है, कहां है, नहीं, यह वाला नहीं, गाडे रंग वाला, जिससे यह जूता पूरा बन जाएगा, इस प्रकार की वारता को वाईगौस की किस प्रकार संबोधित करते हैं, तो इसका जो सही आंसर है, उप्शन नम्बर तीसरा, व्यक्तिकत वारता, अगला कौशन है, बच्चों को संकेत देतना, तथा आवशक्ता पढ़ने पर सही योग परदान करना, निम्लिखित में से किसका उधारन है, तो इसका जो सही आंसर है, वो हो जाएगा, उप्शन नम्बर दूसरा, स्काफोल्डिंग, नेक्स्ट है, रूही हमेशा समस्या के एक अधिक समाधानों के बारे में सोचती है, इनमें से काफी समाधान मौलिक होते हैं, रूही किन गोनों का प्रदर्शन कर रही है, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा, वो हो जाएगा, उप्शन नम्बर चौता, कन्वर्जेंट थिंकर, नेक्स्ट है, आकलन का प्रात्मी कुद्देश्य क्या होना चाहिए, तो आकलन का प्रात्मी कुद्देश्य क्या होना चाहिए, वोगा उप्शन नम्बर चौता, समबंधित, अब धार्णाओं के बारे में बच्चों को स्पष्टा एमन ब्रहांतियों को समझाना, अगला है अगला है निमलिखित कत्नों में से कौन सा बुद्धी के बारे में सही है तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा उप्शन नम्बर चौता नेक्स्ट है नेक्स्ट कुश्चन है पठन विफल बच्चों के प्रात्मिक लक्षन क्या है मतलब डिसलेक्सिक की बात हो यह तो इसमें आएगा इसका करेक्ट आंसर आएगा उप्शन नम्र फस्ट धारा प्रवाप पढ़ने की अशमता नेक्स्ट है शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 में उल्लेक की गई समावेशी शिक्षा की अवधार्णा निमलिखित में किस पर अधारित है तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा अप्शन नमर दूसरा अगला कुशन है शिक्षा अधिकम प्रक्रिया में वंचित सम्हों से संबंदिद विध्यार्थियों की द्वारा से भागिता कम होने की स्थिती में एक शिक्षक को क्या करना चाहिए तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा अप्शन नमर दूसरा इसका सही है अगला है एक समाविशिक अक्षा में एक शिक्षक को विशिष्ट सैक्षिक योजनाओ को तो इसका करेक्ट आंसर है अप्शन नमर पहला शूड अक्टिव प्रिपियर